एक वो होता है ना जो क्या कहते है इसको raw material एकदम खराब और फिर एकदम एक मूर्थी तयार हो जाती है तो यह आपको मैं गीद सुनाता हूँ, powerful यह आपको पर बाप आप आपना गापना गोट्म तो आज हम सब के बीच में हरिश भाई जी उपस्तित है और बहुत ही सुन्दर तरीके से ये गीत गाया है और देव रंजन भाई जी है उनको हमने देखा नहीं अभी तक वो भी आया है अच्छा पहले मदूबन में थे तो दो मिनिट आप आएंगे तो इन्होंने अपने बहुत सुरिली आवाज में ये गीत गाया है और उस गीत को सुनते हुए भी जो गीत गाता है उसके भाव उसमें समाज आते हैं कितनी तनमयता से व्यक्ति गाता है वो उस उनके शब्दों में फाव में पता चलता है ये इतने इनके बाबा के जितने भी गीत है और एक क्वेस्चन आपके उपर रखा था हमने जैसे सोचोंगे वैसे बनोंगे भाई साब का चित्र था उसमें वो समझ में आया था क्वेस्चन क्या है एक प्रशन था MCQ जैसे सोचोंगे तुम वो इसे ही लिए रखा था इनका चित्र वो कितनों को समझ में आया पता नहीं है कि MC क्यों रखा था अभी याद आया तो आज हमारे बीच में हरिश भाई जी है अचानक आये है मुझे पता नहीं था आप यहां है जब आपका मैसेज आए थोड़ी देर पहले कि मैं यहां और क्लास में आओंगा तो हमें बहुत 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 खुशी है कि हमारे इस यग्य में एक ऐसी एक आत्मा है जिसकी इतना समर्पन भाव है बाबा के लिए इतना प्यार है लास सो फास्ट है लास सो फास्ट और बाबा के जितने भी सारे गीत गाये है उन सभी गीतों में इश्वरी एक रुहानी जादू है जो कोई भी सुन ले चाहे बहार का भी कोई सुन ले अंदर एकदम घुश जाता है एकदम टच सीधा सबकॉंशियस तो राइट टान लेफ टान सीधा अंदर घुश जाता है और बाबा के लिए प्यार अपने आप बढ़ जाता है तो आप एक तोश अंदर हम बच्चे वो आए है क्या नहीं बच्चे नहीं आए खुम शांती शुक्रिया बाबा का बहुत और आप सब का सचिन भाई जी का बहुत शुक्रिया आप सब समझ सकते होंगे मैं क्यों शुक्रिया बोल रहा हूँ बहुत सारी चाबियां उन्होंने हमें दिये बहुत सारी ताले खोलने की इसा उनका अपने जीवन का भी अनुभाव है ऐसी छोटा सा अनुभाव है मेरा कि दुकान थी हमारी छोटी सी उज्जेन में तो आप इमें बैठता था और मैं बोलता था यह दूल मिटी वाला काम मुझे नहीं करना है इससे निकालो मुझे मेरे को म्यूजिक करना है ऐसा लाइफ हो जैसमें म्यूजिक ही म्यूजिक हो तो गुरु जी मिले बीके थे पंडित प्रिष्ण कांथ शुक्ली जी उन्होंने फिर वो हमेशा बाव जी को बोलते थे यहां बैठने के लिए नहीं पैदा हो है बाव जी उनके साथ में ऐसा हो जाता था के रही एक विगड़ गया दूसरे को भी विगड़ हो गया सा ऐसे करते करते दादी जी से में मिला था तब जयान में नहीं चलता था गुरु जी बहुत कोशिश करते थे किचते थे पर मैं नहीं जाता था समझ रही थी पर cut the long story short कि हमेशा से आदत थी मांगने की तो भी भाई जी ने भी बहला कि अच्छे उससे मांगो तो फिर कायनात भी मदद करती तो मैं तो बाबा नहीं मदद की मैं सोचता था एक गाना में हमेशा गाता था कदम-कदम मैं बाबा अभी मेरे गाने कभी आएंगे एकी गाना कब तक गाऊंगा में तो मेरा है भी नहीं सो इतना अबंडेंस मिल जाता है कई बार अगर हम सचे दिल से अगर अच्छे भाव से और निश्वार्थभा बहुत सारे आज पॉइंट नोट किये मैंने सो ऐसी जीवन जीने की कला बाबा ने हमें सिखाई है और फिर ऐसा लगता है फिर मुझे लगता रहे ये गाना नहीं भी गाता कहीं समर्पित भी होता तो भी उतना ही मज़ा आता मुझे तो सो कुछ लाइन मैं सुना देता हूँ देव रंजन भाई हैं हमारे पहले गॉडली वूड में थे अभी उनकी मुंबई में कुछ सेवाए हैं तो इस्टूडियो में ही मेरे रहते हैं तो उनने म्यूजिक किया है सारा यादों में तुम हो बाबा खाबों में तुम हो बाबा जीवन तुम ही से बाबा हर सांस तुम हो बाबा सागर भी तुम हो बाबा साहिल भी तुम हो बाबा दिल की तुम धड़कन बाबा सरगम की धुन तुम बाबा इन आधी तुफानों में खोना जाओं मैं बाबा इन आधी तुफानों में खोना जाओं मैं बाबा सुन साहन काली राते राहों में आते जाते बैभीत करती पल-पल बेचैन दिल को माया नेशब्द फैली चाया तेरे सहारे अब तो निकल पड़ा हूं मैं बाबा ओ बाबा तु ही सहारा ओ बाबा तु ही किनारा ओ बाबा मेरे बाबा खाबों में तुम हो बाबा यादों में तुम हो बाबा दर्द की दवा तुम बाबा घम में सुकू तुम बाबा सपनों की उडाने तुम से जीवन की राह तुम बाबा सफर में खुशी तुम बाबा जीने का सहारा बाबा हर पल में तुम हो बाबा जीवन में तुम हो बाबा दर्द कर में तुम हो बाबा सांसों में तुम हो बाबा ओ बाबा मेरे बाबा यादों में तुम हो बाबा खाबों में तुम हो बाबा ये था ओरिजनल अब टोली देंगे तो सभी टोली लेके जाएंगे अरिश भाईची के हाथों से यादों में तुम हो बाबा खाबों में तुम हो बाबा जीवन तुम ही से बाबा हर सांस तुम हो बाबा सागर भी तुम हो बाबा साहिल भी तुम हो बाबा दिल की तुम धड़कन बाबा, सरगम की दुन तुम बाबा इन आधी तुफानों में, खोना जाओं में बाबा सुन सान काली राते, राहों में आते जाते भैवीत करती पल-पल, बेचेहन दिल को माया बेचेहन दिल को माया, नेशब्द पहली जाया तेरे सहारे अब तो निकला के ले बाबा ओ बाबा, तु ही किनारा ओ बाबा, तु ही सहारा ओ बाबा, मेरे बाबा यादों में तुम हो बाबा खावों में तुम हो बाबा दर्द के दवा तुम बाबा घं में सुकूं तुम बाबा सपनों के उडान तुम से जीवन की राह तुम बाबा जीने का सहारा बाबा हर पल में